नमस्कार किसान भाइयों, मैं नितिन आप ही के अपने YouTube channel Kisan Mitra Nitin में आपका स्वागत करता हूँ। किसान भाइयों, सरसों लगभग हर क्षेत्र में बोई गई है। पिछले दो सालों से सरसों का रेट भी अच्छा रहा है, सरसों की डिमांड अच्छी थी, क्योंकि दो सालों से सरसों की पैदावार कुछ कम हो रही थी या जितनी पैदावार होनी चाहिए थी उतनी लगभग पैदावार नहीं हो रही थी। और पिछले साल तो उत्पादन से बहुत ज़्यादा डिमांड थी, इसलिए सरसों का रेट भी बहुत ज़्यादा रहा। सरसों के तेल का रेट भी आप देख सकते हैं। तो किसान भाइयों, इसी को देखते हुए हमारे किसान भाइयों ने इस बार सरसों की बम्पर बुआई की है। लगभग हर क्षेत्र में पिछले साल की तुलना में इस बार ज़्यादा सरसों बोई गई। किसान भाइयों, हमारे कुछ किसान भाइयों ने अब से 25 से 30 दिन पहले सरसों बुआई कर दी। कहीं कहीं तो 30 से 35 दिन भी हो गई हैं। मौसम के अनुसार बुआई का जो समय है हर क्षेत्र के अनुसार, मौसम के अनुसार थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है। और हमारे कुछ किसान भाई तो अभी तक सरसों की बुआई कर रहे हैं। किसान भाइयों, सरसों की जो बुआई को लगभग 20-25 दिन जब हो जाते हैं तो उसके अंदर अंदर हमको खरपतवार नियंत्रण की आवश्यकता पड़ती है। सरसों में हमको खरपतवार नियंत्रण करना होता है, खरपतवार प्रबंधन करना होता है। किसान भाइयों, सबसे पहले अगर हम बात करें कि खरपतवार होते क्या हैं और इसके नियंत्रण की आवश्यकता क्यों होती है। किसान भाइयों, वैसे तो आप काफ़ी सालों से खेती किसानी कर रहे हैं, आपको सब कुछ पता ही होगा, लेकिन हमारे कुछ जो युवा किसान हैं जिन्होंने अभी कुछ किसानी चालू की है, उनको यह जानना ज़रूरी है कि खरपतवार होते क्या हैं। दूसरी बात यह है कि किसान भाइयों, हम आपको किसी भी टॉपिक पर बिल्कुल बेसिक से जानकारी देते हैं, तो इसलिए हमको ये पता होना चाहिए पहले तो कि खरपतवार क्या होते हैं। तो खरपतवार की सीधी सी एक परिभाषा है किसान भाइयों कि आपने जो फसल लगाई है या जो फसल बोई है, उस फसल के अलावा आपके खेत में जो भी कोई दूसरी फसल उगती है, कोई भी पौधा उगता है, कोई वनस्पति उगती है, वह सब खरपतवार में आता है। अब अगर बात करें कि सरसों में कौन कौन से खरपतवार आते हैं, तो सरसों में किसान भाइयों बथुआ हो जाता है, सेंजी होती है, करसन नील होती है, हिरन खुरी हो जाती है, ये किसान भाई चटरी मटरी होती है वो हो जाती है। कई बार किसान भाइयों सरसों के खेत में जंगली गाजर वगैरह, प्याजी या खरतुआ आदि खरपतवार पैदा हो जाते हैं। अब अगर बात करें कि इन खरपतवार नियंत्रण की आवश्यकता क्यों है, क्यों हमको अपने खेत से खरपतवार हटाना होता है, तो किसान भाइयों सबसे पहले तो क्योंकि हमारे सरसों के खेत में खरपतवार जो है हमारे सरसों के पौधों से ज़्यादा होता है। जितना हमने बीज बोया होगा, जितने हमारे सरसों के पौधे होंगे, उससे कई गुना खरपतवार जम जाता है। यह बहुत प्रभावशाली होता है। इनकी जो जड़ें होती हैं वो पोषण खींचने में एक्सपर्ट होती है और ज़मीन से पोषण बहुत जल्दी ले लेती हैं। किसान भाई हमारे जो भी सरसों की बुआई करते हैं या किसी भी फसल की अगर बुआई करेंगे, उसकी बुआई के समय खाद ज़रूर डालते हैं, चाहे वो DAP हो, NPK हो, MOP हो या SSP हो, किसी न किसी खाद से बुआई करते हैं।
ये खरपतवार जो हैं ये बहुत तेज़ी से बढ़ते हैं और इनकी जो जड़ें हैं वो बहुत तेज़ी से पोषण खींचती हैं। तो हमारा जो भी खाद डाला होता है, हमारे किसान भाई जो भी बुआई में खाद डालते हैं, वह पूरा का पूरा जो पोषण है वो पूरे का पूरे का खाद का एक बड़ा हिस्सा ये खरपतवार ग्रहण कर लेते हैं और बहुत तेज़ी से फलने फूलने लगते हैं। कई बार तो ये खरपतवार जो है हमारी फसल से भी ऊपर निकल जाते हैं। जब फसल से ऊपर निकल जाते हैं और संख्या में ज़्यादा होते हैं तो हमारी फसल को हवा धूप नहीं लग पाती। अब एक तो फसल को पोषण पूरा नहीं मिला, जिस वजह से हमारी फसल की बढ़वार जो है वो अच्छी नहीं हो पाती। दूसरा, जो फसल को हवा धूप लगनी थी, जिससे प्रकाश संश्लेषण क्रिया होनी थी, फसल का खाना बनना था, फसल की ग्रोथ होनी थी, वो भी नहीं हो पाती। इससे भी हमारी फसल कमज़ोर पड़ जाती है। तो किसान भाइयों, अगर हम खरपतवार नियंत्रण ना करें, अपनी फसल से खरपतवार को ना हटाएं, तो हमारा उत्पादन आधा तक भी रह सकता है, हमारा उत्पादन बुरी तरह प्रभावित होता है। तो इसलिए खरपतवार नियंत्रण की आवश्यकता होती है। वह कोई सी भी फसल हो, हम यहाँ मात्र सरसों की ही बात नहीं कर रहे, खरपतवार कोई सी भी फसल हो आपको उससे हटाना होता है। तो किसान भाइयों, अगर हम अब बात करें कि सरसों की फसल से kharpatwar kaise hataye, किन किन तरीक़ों से हम सरसों की फसल से खरपतवार को निकाल सकते हैं, तो किसान भाइयों, सरसों की फसल से खरपतवार ख़त्म करने का सबसे पहले जो मेथड होता है वो होता है कि जिस भी खेत में आपको सरसों की बुआई करनी है, जिस खेत की आपने खेत तैयार किया है सरसों बुआई करने का, तो बुआई से तुरंत पहले अपने खेत में फ्लूक्लोरेनिल 45% EC की सवा दो लीटर से तीन लीटर की मात्रा को लेकर उसे 800 से 1000 लीटर पानी में मिलाकर प्रति हेक्टेयर अपने खेत में छिड़काव करना चाहिए। किसान भाइयों, इसका छिड़काव करने के लिए आपको फ्लैट फन नोजिल का इस्तेमाल करना चाहिए। तो इससे आप ज़मीन पर इसका स्प्रे कर देंगे तो आपकी सरसों की फसल में कोई भी खरपतवार नहीं उगेगा। इसके अलावा अगर आपने सरसों की बुआई कर दी है और आप कोई स्प्रे नहीं कर पाए बुआई से पहले, तो बुआई से दो से तीन दिन के अंदर अंदर जब आप बुआई कर दें उसके दो से तीन दिन के अंदर अंदर आप पेंडेमेथिलिन थर्टी परसेंट ई सी की सवा तीन लीटर से लेकर ढाई साढ़े तीन लीटर तक की मात्रा को 800 से 1000 लीटर पानी में मिलाकर उसी फ्लैट फन नोजल से आप अपने खेत में स्प्रे कर सकते हैं। लेकिन किसान भाइयों, आपको यह दो से तीन दिन के अंदर ही करना होगा, क्योंकि अगर उसके बाद अगर आप करेंगे तो आपकी जो सरसों का जमाव है उस पर फ़र्क पड़ेगा। आपकी जो सरसों के पौधे जो जमेंगे या तो उनका जमाव कुछ कम रह जाएगा या फिर वो स्वस्थ नहीं उगेंगे। तो इसलिए किसान भाइयों, आपको ये दो से तीन दिन के अंदर करना होगा। इसके बाद अगर किसान भाइयों आपने ये दोनों ही तरीके नहीं अपनाए
और आपकी सरसों की फसल में सकरी पत्ती का खरपतवार उग आए हैं तो इससे छुटकारा पाने के लिए आप क्लोडिनाफोप प्रोपरगिल 15 परसेंट डब्ल्यू पी का भी उपयोग कर सकते हैं। यह बाज़ार में कई नाम से आती है, धानुका की डायनोफोप के नाम से आती है, यूपी यूपीएल के अवतार के नाम से आती है, इंसेक्टिसाइड की ओमेगा के नाम से आती है। 160 ग्राम का इसका पैक आता है। इसके अंदर आठ पुड़िया 20-20 ग्राम की होती हैं। उनको एक पुड़िया 15 लीटर पानी में डालकर आप अपनी सरसों की फसल पे स्प्रे कर सकते हैं। ऐसा करने से आपकी सरसों की फसल में जो भी सक्रिय पत्ती का खरपतवार होगा वह सब नष्ट हो जाएगा।
और आपने अपनी फसल पर कोई स्प्रे नहीं किया खरपतवार नियंत्रण का, तो किसान भाइयों इसके बाद आपको खरपतवार नियंत्रण के लिए अपने खेत में खुरपी की सहायता से निराई ही करनी होगी। निराई करने के लिए जब आपका खेत तैयार हो, उस टाइम पे बीस पच्चीस दिन के आसपास लगभग खेत तैयार रहता है। जब आपका खेत तैयार हो उस समय आप अपने खेत की निराई कर सकते हैं और जो भी खरपतवार है, सभी प्रकार के खरपतवार इस समय निकाल सकते हैं। किसान भाइयों, वैसे अगर देखा जाए तो निराई द्वारा निकाला गया खरपतवार ही सबसे अच्छा होता है। एक तो वह जड़ से निकल जाता है। दूसरा बात यह होती है कि जब भी हम किसी खरपतवार नियंत्रक रसायन का हम अपने खेत में स्प्रे करते हैं तो हमारा जो मुख्य फसल है उसकी ग्रोथ भी कहीं ना कहीं प्रभावित होती है, उसकी इतनी अच्छी ग्रोथ नहीं हो पाती है। तो इसलिए हम आपको सुझाव देंगे कि अपने खेत में वही बीस दिन के आसपास आपके क्षेत्र के अनुसार उस समय आप अपने खेत में निराई करा के जो भी खरपतवार है उसको निकलवा लें। किसान भाइयों, आज की यह वीडियो हमने खरपतवार प्रबंधन के लिए बनाई थी। सरसों में कौन-कौन से खरपतवार होते हैं। वैसे मैंने जो भी खरपतवारों के नाम बताए हैं आपके की सरसों की फसल में, वह आपके एरिया के हिसाब से अलग-अलग हो सकते हैं या आपके खेत के अनुसार जिस एरिया में जो खरपतवार ज़्यादा होता है सरसों में वो खरपतवार हो सकता है। लेकिन सबसे बेस्ट तरीका तो यही है कि आप खुरपी से निराई करा के उन सभी खरपतवार को साफ़ करा लें। तो आज की वीडियो बनाने के उद्देश्य से आपको खरपतवार नियंत्रण के बारे में जानकारी देना था। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो किसान भाइयों इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपको कोई सुझाव हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। और किसान भाइयों, आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारा चैनल का सब्सक्राइब कर लें। हमारा उत्साह बना रहता है किसान भाइयों, हम आपके लिए अच्छी अच्छी जानकारी खोज के ले आते हैं, तो इसीलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। जल्द ही मिलते हैं एक नए टॉपिक पर वीडियो लेकर। किसान भाइयों, अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद।